के स्थानीय सांसद जो है उससे बात की है तो उनका साफ साफ एक ही शब्द में जवाब रहता है कि हमको अल्पसंख्यक समुदाय से मत नहीं आता, इसलिए हम लोग पुल नहीं बनाएंगे।
बिहार के अररिया जिले के फारबिसगंज प्रखंड अंतर्गत रामपुर दक्षिण पंचायत के लोग लंबे समय से पुल के आस में हैं। रामपुर दक्षिण पंचायत वार्ड संख्या 12 के कजड़ाधार घाट पर ग्रामीण चचरी का पुल बनाकर आवाजाही करते हैं, लेकिन बरसात के मौसम में पानी का बहाव अधिक रहने से हर साल चचरी का पुल बह जाता है। ग्रामीणों का आरोप है कि अल्पसंख्यक बहुल क्षेत्र होने के कारण उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है और पुल निर्माण कार्य अटका हुआ है। स्थानीय ग्रामीण मुमताज सलाम ने बताया कि ये रास्ता फारबिसगंज प्रखंड को सिकटी प्रखंड से जोड़ता है। ग्रामीण बाजार, अस्पताल और प्रखंड मुख्यालय जाने के लिए इसी रास्ते का प्रयोग करते हैं। पुल नहीं होने से मरीज और गर्भवती महिलाओं को सबसे अधिक परेशानी होती है। उन्होंने आगे बताया कि फारबिसगंज विधायक vidyasagar kesari ने विधानसभा में कजड़ाधार पुल की मांग की थी, लेकिन अब तक कुछ नहीं हुआ। मुमताज आलम ने अररिया सांसद pradeep kumar singh के बारे में कहा कि सांसद पुल की मांग को ये कहकर रद्द कर देते हैं कि अल्पसंख्यक समुदाय उन्हें वोट नहीं देता, इसलिए वो काम नहीं करेंगे।
दस सालों से तो हम लड़ाई लड़ रहे हैं यहाँ के स्थानीय विधायक से, यहाँ के स्थानीय सांसदों से कि एक पुल होना चाहिए।
अच्छा।
ये रामपुर पंचायत है, दो भागों में बटा हुआ है। इस साइड भी पंचायत है मेरा, इस साइड भी पंचायत है। तो इस साइड जो पंचायत है मेरा, वहाँ के लोगों को काफ़ी परेशानी होता है। जब कोई भी मौत से मरता है, मैयत होती है, तो उनके जनाजा के लिए इस चचरी का सहारा लिया जाता है। चचरी से इस पार से उस पार होता है, तब उसका जनाजा का नमाज अदा किया जाता है। दूसरी बात यह है कि गर्भवती महिलाओं का अगर सातवें महीने आठवें महीने में ही वो इस पार से उस पार जाके शिफ्ट हो जाती हैं कि नौवें महीने में वो बच्चे को जन्म दे सही सलामत। बहुत सारे महिलाओं के मौत इस पुल नहीं रहने के कारण हो गया, इस साइड दम तोड़ दिए हैं, समझे। तो हमारा मांग है कि आ, इस, इस कजरे धार का पुल को जल्द से जल्द बनाया जाए। यहाँ के स्थानीय विधायक भी vidyasagar kesari विधानसभा में क्वेश्चन उठा दिए हैं, लेकिन अभी तक कोई इंक्वायरी नहीं हुआ है, कोई पटल पे काम नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ के स्थानीय सांसद जो है उससे बात की है तो उनका साफ-साफ एक ही शब्द में जवाब रहता है कि हमको अल्पसंख्यक समुदाय से मत नहीं आता, इसलिए हम लोग पुल नहीं बनाएंगे। हम पूछना चाहते हैं कि सिर्फ आप ये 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 साफ-साफ कहना उनका कि मुझे अल्पसंख्यक एरिया में मत नहीं आता, इसलिए हम पुल नहीं बनाएंगे।
ऐसा बोले हो, ऐसा गंभीर आरोप लगा रहे हैं। अच्छा। अच्छा, तो ये पूरा क्या इलाका अल्पसंख्यक इलाका ही है?
ये, ये उनका सोच है अल्पसंख्यकों का, लेकिन ये, ये पुल दो विधानसभा और दो जिला को जोड़ती है। फारबिसगंज नरपतगंज विधानसभा को जोड़ रही है और अररिया जिला, अररिया और सुपौल जिला को जोड़ रही है।
तो ये काम, ये विकास के काम को होना चाहिए, वो व्यक्तिगत एक समुदाय को लेकर काम नहीं करना चाहते हैं।
स्थानीय निवासी जैदी अंसारी ने बताया कि गांव में अधिकतर लोगों का खेत घाट के उस पार है। कई लोगों ने घाट के उस पार पलायन कर लिया है। उन्होंने कहा कि अगर परिस्थिति ऐसी ही रही तो गांव के लोग आने वाले चुनाव का बहिष्कार करेंगे। वहीं रामपुर दक्षिण गांव के रहने वाले इम्तियाज अंसारी ने बताया कि कब्रिस्तान घाट के उस पार है, ऐसे में किसी की मौत होने पर जनाजे को चचरी पुल से लेकर जाना पड़ता है। बरसात में ये समस्या कई गुना बढ़ जाती है और लोग कब्रिस्तान पहुंचने के लिए नाव का प्रयोग करते हैं।
कजराधार के इस पार भी एक गांव है, उस पार भी एक गांव है और हम लोग का ज़मीन दोनों पार होता है।
हम्म।
इस पार खेती का पहले रहते भी थे और रास्ता गड़बड़ होने के कारण अधिकांश लोग यहाँ से पलायन कर चुके हैं उस पार।
हम्म। अच्छा, मतलब इस पार गांव के लोग उधर जा चुके हैं।
हाँ, इस पार के लोग उस पार चले गए हैं और खेती का ज़मीन रह गया है यहाँ पर। खेती करने में बहुत सारी परेशानी को सामना करना पड़ता है बरसातों के सीज़न में, और आने जाने में भी बहुत परेशानी है।
हम्म। हम्म।
पेशेंट को भी आने जाने में दिक्कत होती है।
ऐसे चार चक्का वगैरह ले आना हो तो कैसे आएगा?
चार चक्का अगर ले जाना होगा तो आपको उस पार ही रहेंगे आप, इस पार नहीं आ पाएंगे।
अच्छा, और कहीं दूर से कहीं से घुमा के है रास्ता?
कहीं से घुमा के बहुत दूर से है, मोटा मोटी आपको सात आठ किलोमीटर राउंड घूम के ही आना होगा।
अच्छा अच्छा।
और आपातकालीन अवस्था में आप चाहेंगे तो नहीं कुछ नहीं हो पाएगा, आप परेशानी का सामना करेंगे। यहाँ कुछ जातिवाद प्रथा का चलन हमारे देश में कुछ ज़्यादा है, तो हाँ, इस वो इस वजह से भी नहीं बन पा रही है।
इस वजह से नहीं बन पा रहा है।
और कहने का अर्थ यह है कि अगर ऐसा है तो हम लोग मत नहीं देंगे, हम लोग इस चीज़ का बहिष्कार करेंगे।
अच्छा।
अगर आप बोल रहे हैं कि हमको नहीं मिलता है इस क्षेत्र से, तो हम किसी को नहीं देंगे। हम लोग जो है कुछ आदमी
हम्म।
बाज़ाब्ता लिखित तौर पे, लिखित तौर पे आपको जो है कलेक्टेड कागज़ देंगे, उसके बाद हम लोग मत नहीं देंगे अगर ऐसा हाँ रहा तो।
हम्म। ऐसा रहा।
हज़ारों हज़ार की बस्तियां हैं, हज़ारों हज़ार लोग का आना जाना होता है, हॉस्पिटल हो, पढ़ाई के लिए हो, किसी भी तरह का कोई भी काम अगर करना है फारबिसगंज जाने के लिए इसी चचरी के पुल होके जाना पड़ता है।
हम्म।
और यह खास करके बारिश के टाइम में इतना परेशानी होता है कि कई लोग इस पर चचरी पर से गिर गए हैं, कई लोगों का मौत हो चुका है। जब कोई बीमार होते हैं उसको ले जाने में बहुत दिक्कत होता है। और बस्ती इस साइड है और हम लोग का कब्रिस्तान जो है चचरी के उस साइड में है।
अच्छा।
और जब कोई मैयत हो जाता है उसको अगर कफन दफन के लिए ले जाना होता है तो उस साइड ले जाना पड़ता है। और बारिश के टाइम में यहाँ पे नाव के इंतज़ाम होने के बाद ही जाता है, ऐसे नहीं जा पाता है। ये बहुत दिनों से हम लोग इसके लिए प्रयासरत हैं। लोकल यहाँ फॉरबिसगंज के विधायक हो या सांसद हो, डीएम हो, सबसे हम लोगों ने कई बार मिला है, लेकिन अब तक की जो है धरातल पे कोई काम।
विधायक विधायक जी क्या बोलते हैं? अभी हाल में कब विधायक जी से बात हुई थी
कल भी मैं विधायक जी के पास ये बात रखा था तो विधायक जी बोल कहना हुआ कि बहुत जल्द बनेगा, आप लोग धीरज रखे बनेगा।
अच्छा।
बस यही सुन रहे हैं, बहुत दिनों से बस यही सुन रहे हैं।
सांसद जी क्या कहते हैं?
सांसद जी का भी कहना हुआ कि बनेगा, इतना जल्दी में नहीं होता है, ये सब टाइम लगता है, लेकिन ये सब जुमला है।
गांव के किसान पुल न बनने से रोजाना कठिनाइयों का सामना करते हैं। कई किसानों ने दूसरे गांवों में पलायन कर लिया है और जो अपने गांव में ही रह रहे हैं वे हर दिन घाट के उस पार खेती करने जाते हैं। पलायन करने वाले दर्जनों किसानों में से एक मोहम्मद शबराज ने कहा कि उन्होंने अपना घर तो बदल लिया, लेकिन खेती की जमीन घाट के इस पार ही है। सूखे के दौरान चचरी के पुल से काम चल जाता है, लेकिन बरसात के मौसम में आना जाना बेहद मुश्किल हो जाता है। आगे उन्होंने बताया कि पुल न बनने से लोग दुर्घटना का शिकार भी हुए हैं। कुछ महीने पहले ही नदी में डूबने से एक व्यक्ति की मौत हो गई थी।
गांव आपका उस पार हुआ नदी के?
हाँ पहले इसी पार था ये बाढ़ के चलते जो है उस पार ले गए।
अच्छा।
रोज़ का आना जाना है हम लोग का।
गांव मतलब अपना घर उस पार ले गए?
घर उस पार ले गए यही बगल में क्या है नदी के उस पार में।
अच्छा, तो रोज इधर से आना जाना करते
रोज़ क्या दिन में पाँच बार जाना पड़ता है खेती है तो जाना ही पड़ेगा रोज़ एक बार थोड़ी पाँच बार जाना पड़ता है दिन में।
तो इधर कोई गांव वाँव भी है ना सिर्फ खेत ही है?
बहुत बड़ा गाँव है बगल में है रामपुर धत्ता टोला।
कौन सा गांव इधर? कौन सा गांव? रामपुर धत्ता टोला। तो रामपुर पंचायत का कितना गांव इधर है?
हाँ। इधर करीब चार पाँच सौ आबादी है।
चार पाँच सौ आबादी इधर है और इधर?
इधर तो बहुत है इधर तो मानिए फारबिसगंज तक आबादी आबादी है।
हाँ, कभी कोई हादसा उदसा हुआ इधर ऐसा?
बहुत बार हुआ इस बार भी आदमी डूब गया बाढ़ में। ये हम लोग मजबूरी चचाल बना के किसी तरह गुजारा कर रहे हैं।
तो ये आप ही लोग बनाए?
हाँ तो और क्या।
कब कब डूबा था आदमी?
इसी बाढ़ में ये हाँ ये दो महीना पहले बाढ़ जो था।
बाढ़ में? तो क्या हुआ था?
आदमी डूब के मर गया तो।
नहीं तो कुछ हुआ उसको या?
कितना का तो हाथ पैर टूट गया।
अच्छा।
जाने आने में अभी देखिए साइकिल जा रहा है स्लिप करेगा गिरेगा नदी में।
इधर से कहाँ जाती हैं चचरी पुल से?
रामपुर।
उस पार अपना खेत था आपका?
ना घर से।
घर उस पार है?
हाँ।
इधर क्या करने आए थे?
खेत है।
इधर खेत में आए थे?
हाँ।
तो रोज़ाना आना जाना होता है इधर से?
हाँ रोज़ाना।
तो जब बरसात उरसात तो ज़्यादा पानी हो जाता है तो फिर
ऐसे चचरी पर देके गिरता पड़ता।
गिरते पड़ते ऐसे आते आते।
हाँ।
बच्चा उच्चा सब कभी कोई हादसा उदसा हुआ है?
हाँ।
हुआ है? कब हुआ था हादसा?
बड़ियारी में।
क्या हुआ था?
हाथ टूटा।
गिर के हाथ टूट गया।
हाँ।
इस्लामपुर दत्ता टोल निवासी मोहम्मद महबूब रोज साइकिल पर चचरी के पुल को पार कर पढ़ने जाता है। महबूब ने बताया कि उसके गांव से 12 बच्चे पढ़ाई करने घाट की दूसरी तरफ जाते हैं। कुछ दिनों पहले उसका भाई ट्यूशन जाते समय साइकिल लेकर चचरी के पुल पर गिर गया था।
क्या करते हो?
पढ़ने के लिए जाते हैं अभी।
किधर?
चौक तरफ।
चौक पे?
हाथ से बताओ किधर जा रहे हो? हाथ से बताओ।
किधर जा रहे हो? इशारा करके किधर जा रहे हो?
चौक तरफ।
उस पर? क्या ट्यूशन? कितने बजे जाते हो?
दो बजे।
दो बजे। तो आते हो कितने बजे?
चार बजे।
डेली? इसी पुल से? कि, कितना कितना बच्चा जाते हो उधर?
बारह।
बारह बच्चा इस गांव से? इधर से?
हाँ इधर
तो, तो पुल जो टूट टूट गया है दिक्कत नहीं होता? गिरते उरते नहीं कभी?
गिरते हैं कि
गिरे थे? कब गिरे थे?
पहले ही गिरा था एक
कौन गिरा था?
हमारा भाई।
भाई? क्या हुआ था?
कुछ नहीं।
कुछ नहीं। तुमसे छोटा है भाई? ऐसे ट्यूशन जा रहा था?
हाँ।
इस मामले में हमने forbesganj vidhansabha क्षेत्र से विधायक vidyasagar kesari से फोन पर बात की। उन्होंने बताया कि रामपुर दक्षिण में पुल और सड़क निर्माण के लिए उन्होंने विधानसभा में बात उठाई थी। फिलहाल पुल निर्माण कार्य सरकारी प्रक्रिया में है, जल्द ही ये काम पूरा कर लिया जाएगा। इसके बाद हमने 2019 लोकसभा चुनाव में अररिया के सांसद बने pradeep kumar singh से संपर्क करने का प्रयास किया, लेकिन उनसे बात नहीं हो सकी। उनके कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार जिले के कई पुलों के निर्माण कार्य को प्रोसेस में भेजा गया है, जिनमें संभवतः रामपुर दक्षिण पंचायत का पुल भी शामिल है। चुनाव के बाद चिन्हित किए गए पुलों का निर्माण कराया जाएगा।